तो बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो बहुत ही खास जानकारी है दोस्तों, आप सभी के लिए, आपके परिवार के लिए, सभी के लोगों के लिए बहुत खास जानकारी है। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए, ताकि मैं जो आपको समझाना चाहता हूँ, जो बताना चाहता हूँ, वो आप ठीक से समझ सकें और जान सकें। दोस्तों आज का टाइम है टेक्नोलॉजी का, और टेक्नोलॉजी बहुत ही एडवांस हो चुकी है, लेकिन हमें यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि टेक्नोलॉजी सिर्फ हमारे लिए ही एडवांस नहीं हुई है, सभी लोगों के लिए है। जहाँ पर हम अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, वहीं पर चोर लोग भी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों आपने सुना ही होगा कि आजकल जो है चोर लोगों ने नई तरह की टेक्नोलॉजी ईजाद कर ली है। वो आपको फ़ोन करते हैं, फ़ोन करने के बाद जैसे आप उनसे थोड़ी बहुत बात करते हैं तो आपके जो बैंक अकाउंट में जितना भी आपका पैसा पड़ा होता है वो सारा पैसा चुरा लेते हैं। लेकिन यहाँ ख़ास बात क्या है, जब आप इस चीज़ की शिकायत अपने बैंक अकाउंट बैंक में करने भी जाएंगे तो वहाँ पर भी इस तरह की कोई सुनवाई नहीं होती, ना ही इस तरह का कोई भुगतान किया जाता, क्योंकि ये उनकी पॉलिसी से अलग है। इस तरह की जो भी चोरी होती है उसका भुगतान बैंक नहीं करता है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें खुद ही सतर्क होना पड़ेगा और इस तरह की चोरी चकारी से हमें सावधान रहना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊँगा और दिखाऊँगा भी कि आप किस तरह से बच सकते हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा कि कोई भी Unknown Number से अगर आपके पास फ़ोन आ रहा है तो आप उस फ़ोन को कभी भी पिक मत कीजिए। दोस्तों अगर आपके फ़ोन में कोई नंबर सेव नहीं है, अगर आपको लगता है कि वो आपके जानकार का नंबर है तो ही आप उस नंबर को पिक कीजिए। अगर आपको लगता है कि ये कोई अनजान नंबर है, कोई दूसरा नंबर है, कोई अजीब तरह का नंबर कोई आपको दिख रहा है, तो आप कभी भी उसे भूल कर भी मत उठाइए। अगर आप उठा भी लेते हैं तो कभी बात मत कीजिए, जब की जब काट दीजिए। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। मुझे अभी हाल ही में बहुत सारे Unknown Number से फ़ोन आ रहे थे और मेरी आदत है कि मैं अननोन नंबर्स को पिक नहीं करता हूँ, नहीं उठाता हूँ। देखिए अब जब मैंने फ़ोन नहीं उठाया तो मुझे थोड़ी देर बाद ही गूगल की तरफ से क्या मैसेज आया कि आपके पास जो अभी फ़ोन आया था वो एक स्पाम है, और उसको गूगल ने वेरीफाई भी किया कि ये किसी फ़ोन से मुझे फ़ोन नहीं किया गया था, किसी डिवाइस से फ़ोन नहीं किया गया था, ये किसी खास तरह के सेटअप से मुझे फ़ोन किया गया था। तो ये मुझे गूगल ने वेरीफाई करके मैसेज किया कि इस नंबर को जो, जो जिस नंबर से मुझे फ़ोन आया था ये किसी खास तरह के सेटअप से मुझे फ़ोन किया गया था, ना कि किसी मोबाइल से। तो हो सकता है ये सेटअप कोई कंपनी भी हो सकती है और हो सकता है ये कोई जैसे चोरों का आजकल आतंक चल रहा है तो वो भी हो सकते हैं, ये कोई भी हो सकता है। लेकिन मैं इस तरह के अननोन नंबर्स को नहीं उठाता हूँ, तो मैंने ये फ़ोन नहीं उठाया था। अब मैं आपको बताता हूँ कि हाल ही में मेरी सिस्टर के अकाउंट से भी इसी तरह के फ्रॉड से पच्चीस हज़ार रुपये चोरी हो गए थे और हम जब शिकायत लेकर बैंक में गए थे तो वहाँ पर भी इस तरह की कोई सुनवाई नहीं हुई, ना ही कोई भरपाई हुई। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपके पास कभी भी कोई Unknown Number से जिसे आप नहीं पहचानते या कोई अजीब सा नंबर आपको लगता है तो आप कभी भी उन नंबरों को पिक मत कीजिए, कभी उनका रिस्पॉन्स मत कीजिए। अगर आप उठा भी लेते हैं तो कभी उनसे बात मत कीजिए, जब की जब उसे काट दीजिए।
नहीं तो आप जैसे ही आप बात करेंगे तो आपका जो मोबाइल से लिंक जो भी आपका बैंक अकाउंट है वो पूरा डाटा उनके सेटअप पर चला जाएगा और वहाँ से वो पूरा ट्रेस कर लेंगे और आपके अकाउंट से सारी चोरी कर लेंगे। यही एक तरीका होता है, आपके अकाउंट से चोरी कर लेते हैं वो फ़ोन के थ्रू, क्योंकि हमारे फ़ोन जो है हमारे बैंक अकाउंट के साथ अब लिंक हो चुके हैं। तो हम इन अननोन नंबरों को पिक करना जब बंद कर देंगे तो ही हम सेव रह सकते हैं, अदरवाइज़ हमारे अकाउंट से इसी तरह से चोरी होती रहेगी। तो दोस्तों आपको बस एक यही एक दो छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है ताकि आपकी जो मेहनत की कमाई है वो आपकी सलामत रहे। तो दोस्तों ये जानकारी मैं आपको देना चाहता था ताकि आप लोग इस सब से सुरक्षित रह सकें। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।